Hello everyone, once again I welcome all of you in gateway classes तो जिन students के exam phase 1 में होने वाले हैं उनके लिए AKT के तरफ से एक सरक्लार आया हुआ है जैसा कि आप सभी जानते हैं अगर हम BTEC course की बात करें तो BTEC 3rd year और Final year के exam phase 1 में होंगे और phase 2 में exam होंगे BTEC 1st year और 2nd year के लिए है ना तो यहाँ पर phase 1 के लिए जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कुछ दिन पहले AKT ने tentative exam schedule जारी किया था और आज final exam का जो schedule वह आ चुका है final exam की date sheet आ चुकी है आपके exam 4 जनवरी 2023 से 25 जनवरी 2023 के बीच में offline mode में कराई जाएंगे actually कुछ बच्चों के comments आ रहे थे कुछ बच्चे ये पोच रहे थे कि सर्फ Corona फिर से आ रहा है क्या हमारे exam online mode में हो सकते हैं तो ऐसा कुछ नहीं है अलग से देखो पूरा जो है साप साप university लिग दिया है offline mode में आपके exam होंगे 4 जनवरी से लेकर के 25 जनवरी के बीच में तो यहाँ पर यह पूरा जो है schedule आपको दे दिया गया है date wise course wise है ना कौन सा course है कब कौन सा कौन से शिफ्ट में कब exam होगा तो यह पूरी final date seat आ चुकी है तो आप लोग गलती मत करना जो लोग phase 1 में एक्जाम देने वाले हैं तो जो पुरानी वाली date seat थी उसको आप अपने mobile से हटा दीजी और जो new date seat है जो final date seat है इसी के हिसाब से आप अपनी तयारी करें exam center पे आप इसी के हिसाब से पहुंचेंगे और यह जो आपकी date seat है इसको मैं telegram channel पे पोस्ट कर दिया है मैंने share कर दिया telegram channel पे telegram channel का link description में नीचे मिल जाएगा तो वहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप phase 1 में exam देने वाले हैं चाहे आप किसी भी course के हैं यह पूरी date seat आपको यहाँ पर मिल जाएगी चलिए फिर मिलते हैं नई information के साथ thank you thank you very much